Hello everyone, House of Legal Studies में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आनंद मिश्रा। आज हम डिस्कस करेंगे NTA UGC NET exam 2021 की बात करते हैं, जो कि लॉ का एग्जाम आज की तारीख 21 नवंबर को कंडक्ट कराया गया था फर्स्ट शिफ्ट में। एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करेंगे, जो कि दो एग्जाम एक साथ कराए गए थे मर्ज करा के, दिसंबर 2020 का और जून 2021 का लॉ का पेपर आपको एक साथ देखने को मिल जाएगा। कट ऑफ डिसाइड करने के लिए जो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स देखने को मिलेंगे आपको, वो सबसे पहला फैक्टर है अटेंडेंस का। अगर आप अटेंडेंस की बात करेंगे तो यहाँ पे कोई कट ऑफ पहले से कोई डिसाइड नहीं होती है। जितने कैंडिडेट्स अपीयर होंगे, ठीक है, अगर मान लीजिए 100 स्टूडेंट्स अपीयर होते हैं तो उसमें से 100 में टॉप 6 जो होंगे स्टूडेंट्स, ठीक है, टॉप 6 स्टूडेंट्स जो होंगे वो क्वालिफाई करते हैं यूजीसी नेट। तो यही प्रोसेस रहता है कि जो टॉप 6% स्टूडेंट्स होते हैं उनका नेट क्वालिफाई होता है। हर सब्जेक्ट की बात करते हैं, ठीक है, ये लॉ की बात नहीं कर रहे हैं, ये जनरल रूल है। तो आप ये मत सोचिएगा कि कोई पहले से प्री डिटरमाइंड कोई कट ऑफ होती है, तो इसका मतलब है जितने ज़्यादा बच्चे होंगे उतने ज़्यादा बच्चे क्वालिफाइड होने के चांसेस होते हैं। लेकिन आपको टोटल जो क्राइटेरिया देखने को मिलेगा वो 6% का ही है कि 100 में 6 बच्चे क्वालिफाई होते हैं। एग्जाम लेवल की बात करें तो 2019 का जो एग्जाम था, ठीक है, वो आपको देखने को मिलेगा थोड़ा टफ था, और 2020 में जो एग्जाम हुए थे, लास्ट दो एग्जाम्स की बात कर रहे हैं, वो थोड़ा ईजी था। जो इस बार का एग्जाम है वो दोनों के बीच में लाई करता है, मॉडरेट लेवल का एग्जाम था, ठीक है। तो कट ऑफ भी आप देखिएगा इन्हीं के बीच में फॉल करने वाली है, क्लियर है। अदर फैक्टर्स की बात करें तो आपका कोविड फैक्टर जरूर रहेगा, जिसकी वजह से अटेंडेंस कम थी। उत्तराखंड एपीओ का एग्जाम भी आज ही शेड्यूल था, अटेंडेंस आपकी कम देखने को मिली। फीडबैक्स की बात करें तो स्टूडेंट्स के रिव्यू आ चुके हैं, ठीक है, वो भी कंसिडरेशन में लिया गया है। एक्सपेक्टेड कट ऑफ से पहले हम लोग लास्ट ईयर की कट ऑफ देख लेते हैं। जेआरएफ के लिए पर्टिकुलर पहले बात करेंगे तो जेआरएफ में अगर आप कट ऑफ देखोगे तो दिसंबर 2019 में जो एग्जाम हुआ था और जून 2020 में, तो कट ऑफ में आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। 19 का जो पेपर था वो थोड़ा डिफिकल्ट था, जून का थोड़ा ईजी था, तो कट ऑफ में आपको देख लीजिए कितने परसेंट का डिफरेंस देखने को मिलेगा। जेआरएफ की बात करें तो अनरिजर्व कैटेगरी में 64.6% था 2019 में, जो कि बढ़ के देखिए कितना हो गया, 69.33% हो गया। बाकी इस कैटेगरी का भी आप लोग देख सकते हैं इसी हिसाब। ईडब्ल्यूएस का 61.33 था, जो कि लास्ट टाइम आपका 67.33 हुआ। ओबीसी का 2019 में बात करें 61.33, लेकिन लास्ट टाइम 64.67। एससी कैटेगरी की बात करें तो 57.33% था, जो कि बढ़ के 60.67 हो गया। एसटी कैटेगरी की बात करें 56% से इंक्रीज होके 58.67 परसेंट लास्ट टाइम था। क्लियर है? ये आपका जेआरएफ की कट ऑफ़ थी, जो कि उधर 19 दिसंबर की और जून 2020 में जो एग्ज़ाम हुआ, उसकी बात करें तो। तो इस बार की जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ़ देखने को मिलेगी आपको जेआरएफ के अंदर, ठीक है, जो कि दो एग्ज़ाम से एक साथ कंडक्ट किया गए थे, दिसंबर 2020 का और जून 2021 का जो सर्कल था, उन दोनों को साथ में क्लब टुगेदर किया गया था। तो जो अनरिजर्व की एक्सपेक्टेड कट ऑफ़ है, वो 64 टू 66 परसेंट है जेआरएफ के लिए। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें 60 टू 62 परसेंट ओबीसी कैटेगरी की बात करें 60 टू 62 परसेंट एससी कैटेगरी की बात करें तो 56 टू 57 परसेंट और एसटी कैटेगरी की बात करें तो 55 टू 56 परसेंट जा सकती है। जेआरएफ कट ऑफ़ के बाद हम नेट कट ऑफ़ की बात करते हैं, ठीक है? दोनों लास्ट ईयर का आपको कट ऑफ़ दिख रही है। अनरिजर्व कैटेगरी की बात करें 2019 में तो 57.33 परसेंट थी ईडब्ल्यूएस की 52 परसेंट ओबीसी कैटेगरी की 52 परसेंट एससी कैटेगरी की 49.33 परसेंट एसटी कैटेगरी की 48 परसेंट थी। ये 2019 की कट ऑफ़ आपको देखने को मिलेगी। 2020 जून की जो कट ऑफ़ थी, जो लास्ट पेपर था, उसमें अनरिजर्व के लिए 62 परसेंट fifty six point six percent EWS category के लिए ओबीसी कैटेगरी के लिए 56 परसेंट एससी कैटेगरी के लिए 52 परसेंट और एसटी कैटेगरी के लिए 50 परसेंट आपकी नेट में कट ऑफ़ गई थी। अब हम देखते हैं कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ़ इस साल की क्या होने जा रही है। जो नेट की एक्सपेक्टेड कट ऑफ़ है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए दिसंबर 2020 और जून 2021 के लिए आपको देखने को मिलेगा 54 टू 56 परसेंट ईडब्ल्यूएस के लिए 51 टू 52 परसेंट ओबीसी कैटेगरी के लिए 51 टू 52 परसेंट एससी कैटेगरी के लिए 48 टू 49 परसेंट एसटी कैटेगरी के लिए 46 टू 47 परसेंट। इसके साथ आप लोग अपना स्कोर एक्सपेक्टेड आप लोग बता सकते हैं स्कोर कि क्या लगता है आप लोगों के, आपके हिसाब से कि क्या कट ऑफ़ में कुछ वेरिएशन देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा, अपने हिसाब से आप लोग कमेंट कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में हम लोग वेट करेंगे। अगर आप भी पीसीएसजे की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो Unacademy आपको एक platform प्रोवाइड कर रहा है। अगर आप Subscription लेते हैं तो मेरा कोड यूज़ करें आप ANANDSIRLIVE, जिसमें आपको टेन परसेंट का फ्लैट ऑफ। यहाँ पे आपको फ्री लाइव क्लासेस मिल जाती हैं, जैसे कि Indian contract act, CPC, jurisprudence, Hindu law, constitutional law, CrPC, local acts आपको सारे स्टेट्स के मिल जाएंगे, आईपीसी, एविडेंस एक्ट। इसके अलावा जितने सब्जेक्ट्स नहीं मेंशन है यहाँ पे, जो भी किसी जुडिशियल सर्विसेज एग्जाम में आते हैं वो सारे आपको यहाँ पे कराए जाते हैं। इसके बाद प्लस Subscription की बात करें तो इंडिया के बेस्ट एडुकेटर आपको एक ही platform पे मिलते हैं। इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस देखने को मिल जाती हैं आपको, लाइव टेस्ट और क्विज कॉन्सेप्ट आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पे, स्ट्रक्चर कोर्सेज और पीडीएफ फॉर्म आपको मिलती है टाइम। एक्सपर्ट गाइडेंस प्रोग्राम की बात करें तो डिफरेंट बैचेस आपको देखने को मिल जाएंगे। एक नया बैच ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, Yoddha 18 months foundation batch for judiciary, जो कि 17 नवंबर से स्टार्ट हो चुका है। इसको ENROLL कर सकते हैं आप लोग। ENROLL करने के लिए आपको Subscription लेना पड़ेगा, जिसमें आप कोड यूज कर सकते हैं मेरा ANANDSIRLIVE, तो 10% का आपको फ्लैट ऑफ मिल जाएगा। इसके अलावा आपको 10 से ज्यादा बैचेस देखने को मिल जाएंगे जो आपके स्क्रीन पर दिख रहे हैं। किसी को भी ज्वाइन कर सकते हैं आप, और इवन सारे बैचेस को आप ज्वाइन कर पाएंगे।
एक ही बार आपको Subscription लेना है, ठीक है। कोई भी पैक, Subscription पैक ले सकते हैं आप लोग।
रैपिड रिवीजन सीरीज जो चल रही है, जो कि Unacademy जुडिशरी के यूट्यूब चैनल पे चल रही है, वहाँ पे आप इसे देख सकते हैं। प्लस Subscription की बात करें तो आपको एक महीने से लेकर चौबीस महीने तक के प्लान आप लोगों के लिए हैं। अगर जो भी प्लान आप ऑप्ट करते हैं, अगर कोड यूज़ करते हैं तो आपको टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा। जैसे कि फिफ्टी फाइव थाउजेंड का जो प्लान है, अगर कोड यूज़ करेंगे तो आपको ये पड़ेगा फोर्टी नाइन फाइव हंड्रेड का, जिसमें आपको ई एम आई का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। क्लियर है, जो कि E M I zero percent interest पे देखने को मिलती है आपको। इसके अलावा हम लोग से आप कनेक्ट होना चाहते हैं तो Unacademy जुडिशरी के यूट्यूब चैनल को आप फॉलो कर सकते हैं, जहाँ पे आपको लाइव क्लासेस देखने को मिलेंगी। और मुझसे टेलीग्राम पे जुड़ना चाहते हैं तो आनंद मिश्रा टेन से आप सर्च कर सकते हैं मेरी प्रोफाइल को। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.